kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
नमस्कार, आप देख रहे हैं kelanchal times और मैं हूं आपके साथ सपना ठाकुर। रुक करते हैं badikhabar की ओर। uttarpradesh में करीब 80 मदरसों की 100 करोड़ की फंडिंग को लेकर विशेष जांच दल यानी कि SIT ने अब जांच शुरू कर दी है। इन मदरसों को पिछले दो साल में कई देशों से दान के तौर पर लगभग 100 करोड़ रुपए मिले थे। वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि SIT अब उस मुख्य मदरसे की पहचान करने की कोशिश कर रही है जिसके तहत इन मदरसों द्वारा ये धनराशि खर्च की गई थी और क्या इसमें कोई अनियमितता थी। SIT का नेतृत्व कर रहे एटीएस के अतिरिक्त महानिदेशक मोहित अग्रवाल ने कहा, uttarpradesh में लगभग चौबीस हजार मदरसे हैं, जिनमें से साढ़े सोलह हजार से अधिक यूपी मदरसा शिक्षा बोर्ड द्वारा मान्यता प्राप्त है। हम इस बात की जांच करेंगे कि विदेशी फंडिंग से मिला पैसा कैसे खर्च किया गया है। संक्षेप में ये जांचना है कि क्या पैसे का इस्तेमाल मदरसा चलाने या किसी अन्य गतिविधियों के लिए किया जा रहा है। अग्रवाल ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि जांच पूरी करने के लिए राज्य सरकार द्वारा अभी तक कोई समय सीमा नहीं बताई गई। जांच से जुड़े सूत्रों ने बताया कि SIT पहले ही अपने बोर्ड से पंजीकृत मदरसों की डिटेल मांग चुकी है। योगी आदित्यनाथ सरकार ने पिछले साल जिला अधिकारियों को गैर मान्यता प्राप्त मदरसों का सर्वेक्षण करने का निर्देश दिया था। दो महीने के सर्वेक्षण के दौरान आठ हजार चार सौ उनचास मदरसे ऐसे पाए गए जो राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड द्वारा मान्यता प्राप्त नहीं थे। नेपाल सीमा से सटे लखीमपुर खीरी, पीलीभीत, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर और बहराइच के अलावा आसपास के कई इलाकों में हजार से ज्यादा मदरसे चल रहे हैं। सूत्रों ने बताया कि पिछले कुछ सालों में इन इलाकों में मदरसों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। इसके अलावा इन मदरसों को विदेशी फंडिंग मिलने की भी जानकारी मिली थी, जिसके बाद SIT का गठन किया गया। अल्पसंख्यक विभाग की जांच में ये भी खुलासा हुआ है कि कई मदरसों को विदेशी फंडिंग मिल रही थी। हाल ही में एटीएस ने बांग्लादेशी नागरिकों और रोहिंग्यों के अवैध प्रवेश में शामिल एक गिरोह के तीन सक्रिय सदस्यों को गिरफ्तार किया है। जांच में पता चला कि दिल्ली से संचालित एक ngo के जरिए तीन सालों में 20 करोड़ रुपए की विदेशी फंडिंग मिली, जिसका इस्तेमाल उनकी मदद के लिए किया जा रहा था। ऐसे तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें kelanchal times.
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।